राजगर जिले के शासन की ओर से इन दिनों प्रदेश में चना मसूर की तुलाई की जा रही है। लेकिन शासन पर शासन द्वारा ध्यान नहीं देने के चलते, किसानों को 45 डिग्री से अधीक तापमान में परिशान होना पड़ रहा है। किसानों के लिए चाया पानी तक के इंतिजाम नहीं है। राजगर जिले के ब्यावरा खरीदी केंदर पर तो किसानों के ट्रेक्टर को मंडी में जगह नहीं होने के कारण शहर के मध्य इस्तित क्लब ग्राउन में खेल के मेदान में खड़ा किया हुआ है। जहां किसानों के लिए न तो पानी के इंतिजाम है और नहीं चाया है। ऐसे में किसान 45 जिगरी के इस तापमान में ट्रेक्टर के नीचे ही सो कर अपनी दिन रात काट रहे हैं। किसानों का कहना है कि 2-3 दिन में नंबर लगने के बाद माल तूल रहा है जिससे किसानों को 2-3 दिन तक कलब ग्राउन परिसर में सोना पड़ रहा है। वहीं धूप और अचानक आने वाली बारिश में बचाव नहीं होने इसके कारण फसर खराब होने का खत्रा बना हुआ है। वहीं प्रसासन का कहना है कि सासन के द्वारा किसानों के लिए निधारित की गई चना मसूर खरीदी की तारिक को बढ़ा कर 6 मही तक कर दिया गया है। अधिक्र भूआपा रखे घ्रण कर खरीदी के का कौन से अधिक्रिकरी का कर वाही के दूटरी के रहा है। मालों अगर बारिश आजाती है इसे भी बारिश आजाए तो कई पल्ले लेगाया भी नहीं नहीं पल्ले ही नहीं कोई के पास तो भींजरी पसल अच्छा पसल भी इतने का विड़ाई गई यह खरीदी के लिए सासन दौरा भी हाली में पत्रा आया है दो गट में पहले तो जो तारिक 21 तारिक नियत की अपिंट आए उसको बढ़ा कर दिया गया है और इसकी जानका ही हमने अपने एसे मेस के माध्यम से अपने खरीदी के माध्यम से अपने संबंद कारियों के माध्यम से भी धवर अधी के लिए इंतजार बर रहे हैं तो ऐसे कोई जानकारी है से कुछ सिकायत हमारे पास आई नहीं है यह कोई ऐसी है तो हम इसको जांच करवा लेते हैं और जो भी कर वा जो भी करें